हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं आदमी है उम्र है 32 साथ हाली में इसे दिनका दौरा पड़ा है, शायद दो-तीर महीने में शराब और सिग्रेट्ट पीने की बहुत बुरी आदता इसे मिल्क और मिल्क प्रुडेक्ट्स, बिल्कुल पसंद नहीं करता है और तक्दीर वाला है, शादी नहीं केशने शराब लगता है, बोलती बन दो के शाद्मी का पूरा कच्च्छा चिट्था नहीं कर लिया। मैं फ्रेडी, एक उंगली से नहीं, बलकि एक उंगली के इस छोटे से नाखून से मैंने इस आदमी की पूरी कुंडली खोलडा ले। अहीं? अरे अभिशा, यहारा सूर इस पस्चिम से निकलाता गया? मैं हैरान हूँ के तुमारे पापा ने मेरे साथ घूमने जानी पर्मिशन कैसे दे दी? पर्मिशन देने की एक खास वजा थी ज्या वजा भई? उन्हें तुमारा एक गहरा राज पता चल गया है राज? जलता राज? वो पुप जलता है बड़ी जल्दी में जाने दो से? जल यार जा जाँ मैं मैं क्या कर रही है आराम से चलो ना? गाड़ी के ब्रेक्स काम नहीं कर रहे है पिख जाँ जान भजा रहे है झाल, तब मैंघ कोड़ कि बढ़ा बेला तै वह नो शॉर्या, खुन बहुत बहर है, एम्बुलेंस बुलाओ, जल्दी! एम्बुलेंस ने चाहिए, मेरी गाड़ी में से बैग निकालो, बैग निकालो मेरी गाड़ी में से जल्दी! अरे मैम, आपको बैग की पड़ी है, अपनी हालब तो देखिए, ऐसा क्या है उस बैग में? वह उस गाड़ी में? एक करोड रहे निकालो उसे, जल्दी निकालो! उस काम की बात पता चली? हाँ, सर. इस गाड़ी की ब्रेक लाईन कटी हुई गें, यह एकियो. महलब जान बूच के ब्रेक फिल की गई है अरे याद डांस मत कर, काम कर गदम रड़ी सर माल दो आपको इतने सारे पैसे मिल जाए तो आप उन बैसे होड़ क्या करोगे वाइप से पूछ के बताऊँगा वाइप से पूछ के बताऊँगा सर पैसे जाए लेके यह जा का रहे थी एक बार होश में आ जाए तो और यह कहानी पता चले सर यह तो अच्छा हुआ यह दोनों उस वक यहाँ थे नहीं तो पायल की जान भी जा सकती थी यह बात तो है आप लोगों ने अच्छे नागरी खुने का अख अदा किया थेंकी सर आप अपने अड्रेस और नाम अगरा दे दीजेगा जुरत पड़ेगे तो कॉंटेक्ट करेंगे सर्क सर्क यह दिकी यह दो आप यह माई पिकॉर तो कुछ पता नहीं चल सकता क्या लाश के बारे में किसकी है कैसे मारा यह बताना तो मुश्किल है लेकिन एक बात साफ दिखाई दे रही है इसकी यह उली कटी हुई है किसी एक्सिडेंट में कटी थी उंगली या फिर इस आदमे की उंगली पहले से नहीं यह बताना मुश्किल है अगर यह उंगली एक्सिडेंट में कटी है तो क्राइम सीन पर ढूंडते है उंगली मिल गई तो इस केस में बहुत मदद हो जाएगी भी पाइल से भी पोछ लेता हैं कि अपने कार के डिक्की में किसा भूं रही थी वो मेरी कारी के डिक्की में लाश आग इसki किसी हो सकती है यह स्वाल हम तुम्हे पूँछ रहे है पायल वो लाश किसकी थी विश्वास कीजिए मेरा मैं नहीं जानती कि मेरी गाड़ी की डिग्गी में वा आदमी कहां से आया? पर वो एक करोर रुपे? उसके बारे में तो तुम जानती होगी, है? देखो पहया, तुम्हारी ये खामोशी ना तुम्हारी मदद करेगी, ना अमारी. तुम्हारी गाड़ी में हमें एक करोर रुपे मिले, गाड़ी के डिक्की में एक लाश मिली है, तुम्हारी गाड़ी के ब्रेक्स फेल किये गए थे पाय, तुम्हारा अक्सिडेंट नहीं हुआ, कोई तुम्हें मारना चाहता था, तुम्हारी जान लेना चाहता था, समझ रही हो तुम? मेरे पाथ ही आलोग किड़नाइप हुआ है उनका. क्या? आलोग किड़नाइप हो गया? कब हुआ ये? और तुमने पहले क्यों नहीं बताया हमें? कल रात, इपूले से वापस आने वाले था. पहुँचे ने, उन्हें ने बहुँचे ने, उन्हें बहुटे भार पोर्ण में ट्राइप किया, लेकिन उनक्या फोर्र नहीं लग रहा था. आरी राव टेंचिन में पहुट्टू. अब्सुपा, किसी कहा प्रणाइप आया? उन्हें ने कहा, कि अगर करोड रुपे नहीं पहुचाए, तो, आ लोग को… कहीं वो लाश, आ लोग? पायig? पायig? सा? पायव. आख को बलो, नदर्स को बलो, यलिदि. पायि, सम्हालो, आपको! नर्स, वल्दी आईए! नच, पention लीज नल्दी कीजिए! पायल, रिलाक्स. पायल, रिलाक्स. पायल. रिलाक्स. मेड़म आप ठीक तो है ना? पार एक बात बता हूँ उन खिडनापर्ज ने तुम्हें पैसे लेकर कहां पे बुलाया था? लुनापला के एक घर का एड्रेस दिया था देगी जब मैं वहाँ पहुची तु कोई था ही नहीं वह घर बिल्कुल सुल्सान था फिर? उसके दाद मेरे पास किडनापर का कॉल आए उसने कहा के मुंबाई वापस आजो और रास्ते में गाड़ी के ब्रेक फॉल हो गए ठीक है पार अब तुम आराम करो आप बाद में आएंगे इस बात आखरी सवाल पाईल ये बता कि अलोक की हाथ की सारी उंगलियां सही सलामत थी मेरा मतलब है कि उसके दाई ने हाथ की ये उंगली थी? जी हाँ उनकी सारी उंगलियां बिल्कुर ठीक ठाक थी कियो पूछ रहे हैं क्योंकि पाईल उस लाश के दाई ने हाथ की ये उंगली गायब है इसका मतलब वह आलोक की लाश नहीं आलोक ठीक है वह जिन्दा है वह सकता है तुम जल्ली ठीक हो जाओ हम? पायल का फोन चेक कर लिया है उसे वाक़ी कॉल राय थे कॉल साय थे? कॉल साय थे? जी सर काँ साय थे? सर एक नंबर चुटनापतिका और एक खाट को पड़ता दोनों काफी बजी रहने वाले पिस्सीो है इसे पता नहीं चला की कॉल साय कहा से एक बार वो कटी हुए उंगली मिल जाया ना तो पिर ये केस तेजी सागे बढ़ेगा उसी तेजी से सर जिस तर अब फ्रेडी सर ट्रेड्मिल में बागते है अरे आर फ्रेडी के ट्रेड्मेंट वाली नहीं ऐसे तो साल बर लग जाएगा केस में हमें जल्दी डूढ़ना है चेक करो कर अबक्षे नहीं है अबशा तक सर कुझ को आधे जाएगए इसी जंगल में त्यानसे ठोड़ँ झाल पाल पाल झाल अई शबज प्रजब इल सर! सर, उंगली मिल गई कोड़? मेरी नजर छिल कॉमो जैसी है अब बता पमकच मेरी ट्रेडी मिल पे जोक मारेगा तू? हाँ, ठीक है, बाकी का जोक अब साणों के साफ के सामने माले क्या हो रही? क्या गुस्पुस क्या हो रही है? सानूं के साफ ना, आप फेक तो नहीं रहे? हाँ, नाखुन देखके कोई इतना सब कुछ कैसे बता सकता है? आपने नाखुन दिखाऊ नाखुन दिखा ना? लाख तुम्हारा दो परिसके लिए उगवी तो नहीं पड़ेगी ना? पड़ेगी तो पड़ेगी, लेकि कोई बात्तों? आप इवह वैसी ही बताते हैं, अबाकर ना? अंकज, आज तुमने पालक पनीर खाया खाने में आपने नाखुनों को देखो, अपने नाखुनों को देखो, पालक पनीर खाया अभी तक हाथ साफ नहीं किये तुम्हें ना? आप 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 हो गया? या किसी को कुछ और पूछना है? बस इतना कि इतना सब कुछ आपको एक्जाटली कैसे बता चला बड़ी सिंपल सी बात है, बजीत इस आदमी की उमर का पता लगा इसकी पूली की हड़ी को देखकर और वो दिल के दौरे वाली बात? यह यह जो ओरिजेंटल लाइन देखर हो तुम इसके नाखून पर इस सीधी लाइन बताती है किस आदमी को को गंबीर बीमारी थी जैसे दिल की बीमारी मतलब की हार अट अटक और यह सिगरेट और शराप की बात तो अटको इसके नाखून के कलर से पता चल गई हो गया आपको अए कार सर यह बताया kupकर वो दूद नहीं पर चाला जो पंकस यहां धेखो इसके नाखून में यहां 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 जो सफेद सा पहच है न यह बताता है किसा आदमी को केलशयम की कमी थी और केल्शियम की कमी तभी होती है जब इनसान दूद या दूद से बनी हुई चीजे नहीं खाता है। स्दालूंके सब, सबसे बड़ी बार, नाखुन देखके आपको ये केसे पता चला कि इस आदमी की शादी नहीं हुई है। मजाग था। मजाग था या, कहाम ही काम करेंगे, मजाग नहीं करेंगे हैं। मेरे, चक्तुप। अलोग के घरवालों ने उसकी मेडिकल रिपोर्ट भेजी है। क्या वाब, अलोग का ब्लड़ ग्रूप मैच्छ वा उगली के साथ? नहीं, अलोग का ब्लड़ ग्रूप है ए नेगिटिव और अलोग का है ए पॉजिटिव. ओ, वाहल के गाड़ी जो लाश मेले थी अलोग के नहीं, किसी और की हैं। अलोग के किड्नेपिंग में, जाना कभ यो किसकी लाश आगई। जोना वाला घर यही है, जहां पर पाहल आई थी। गर के कोना कोना चान मारो, और समाल के किन्ना परसंदर हो सकते हैं। जहां परसंदर हो सकते हैं। जहां परसंदर हो सकते हैं। सर, अंदर कोशश नहीं मिला सर। जहां पाहल को यहां बुलाना एक बड़ बड़ी साजिश थी, यह देखा तम लगोंने। निषएतनी के निशान और यह टायर मांक्स। तो हुआ कुछ ऐसा होगा उस राद पायल ने गाड़ी यहां खड़ी की है पायल गाड़ी से नीचे उतरी अपने पती को डूड़ने के लिए बंगले के में गेट की तरफ बागी जब पायल बंगले के उस तरफ थी तो किडनेपर्स आये और उन्होंने लाश को डिक्की में डाल दिया और उसी वक्त एक नैपर ने गाड़ी के ब्रेक फेल करती है और जब पायल यहां वापस है लाश डिक्की के अंदर और गाड़ी के ब्रेक फेल पर किडनेपर्स का पायल को यहां बुलाने का मकसद पैसा नहीं इसके मौत थी बना उसकी काड़ी के ब्रेक फेलने ही किया जाते पता है एक जोती जी ने मुझसे क्या कहा था कि आज मुझे मेरे सपनों का राजकुमार मिलने वाला है जो बहादूरी वाले काम करता होगा जो दिखने में लंबा, चौड़ा और गोरा होगा मैं, हम लोग सियएडी से सियएडी से? मतलब बहादूरी वाले काम करने वाले? मतलब प्राइब में, मैम, कहा को गई आप? हलो? हलो? सुरी, हम लोग CID से, हम नहीं आपको फोन किया था. हमें उन पेशिंट्स की फाइल्स चाहिए, जिनके उम्रबत्ती साल के, और जन्हें हार्ट अटाक हुआ था. जी, हाँ, मैंने निकाल के रखिये. प्राइब में, इनमें से दो के ब्लड ग्रूप है ए पॉजिटिव और एक का है ए नेगेटिव. नाम है आरियन, और कटी हुई उंगली का ब्लड ग्रूप भी ए नेगेटिव है. इसका मतलब है ये लाश आरियन की है, आरियन. कहा ना के आरियन अभी वापस नहीं आया है. जब आज आएंगे तब मैं आप लोगों को बता दूँगी. यह आरियन का घर है ना? जी. आप, जी मैं उनकी असिस्टेंट वीटा. और आप लो? सी आईडी. सी आईडी? कुछ हो गया कि आरियन को? तृता हमें एक लाश में लिए. और हमें शक है कि वो लाश आरियन की है. यह आरियन कुछ दिनों से घर से गायब था? सर, दो दिनों से उनको कुछ नहीं पता था. अभी ओगनेजस के ही कॉल आ रहे थे. वैसे आरियन की आखरी अपॉइंट्मेंट्स या मीटिंग इसके साथ हुई या किसके साथ होने वाली थी? कुछ लिखके रखा है तुमने? सर्टर पहले वो केरे कोमालिक से मिले पेसे भी एल के साथ मालिक से मीले. से अपने बैंड के साथ के रहने की उसके बाद वो पायल के साथ लंज पे गए और फिर… जै कि पोतागी हूँ पायल के साथ लंजे के लिख यह पायल को wh ए? सर, पायल उनकी बहुत अच्छी दोस्त है जा यह वही पायल है? हाँ, यही है पायल अब जानते हैं इसे? वरिता, यह आरियन के साथ और कौन होता है गर में? सर, एक बूरी माह है बस, जो अबी कॉलकता में है उसका एड्रिस दे दो हमें हाँ, सर, इसी डायरी के लास पिछ पर है यहाँ सर, काम करते है आरियन की मा का ब्लड सैंपल मंगवाते है देखते हैं, डियने मैच करके पता चल जाएगा कि वो कटी हुई उंगली उस जली हुई लाश की है यह किसी और की हाँ, डोट सर, यह यहाँ, यह आरियन की मा का दो ब्लड सैंपल मिला था, उससे कुछ पता चला प्षुण? हाँ, उसकी डी ने रिपर्ट भी आ गई है और उसे पता यह चला है कि वो कटी हुए उंगली जो है, वो आरियन की है और वो सकता है कि ये लाश भी आरियन की हो आपको लाश करें ने तो मिला नहीं है यहीं तो मैं कब से डूनने के कोशिश कर रहे हूं दया कि कहीं कोई ठीक ठाक स्थेती वाला टिशु भी मिल जाया और आसु पोचने के लिए कोई तीशु पेपर भी नहीं मिला मज़ा का टाइम है यह है तिखने रा तारिका जी किनी परेशान है कामदाम कुछ नहीं है और तब आप चलो एक बल के लिये मान लेते हैं कि कटिवी उंगली के साथ साथ ये लाज भी आरेन की अब सवाल ये उठता है कि आरेन की लाज पायल के कार में कैसे और क्यों अब वही तो ये पायल तो किड़नेबर्स को पैसा देने के लिए जा रही थी ना तो बीच में आरेन कहां स अरे सर आरेन की असिफ्टन बता रही थी ना कि आरेन और पायल बड़े अच्छे दोस्ते हैं अच्छा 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 ये चक्कर है पती पत्नी और दोस्त पायल जी घर पे भी दवाये टाइम से लेते रहेगा जल्दी ठीक हो जाएंगी थेंक्यो सिस्टर बहुत है थेंक्यों वेरी मच्छ तुम्हारे सबसे अच्छे दोस्त आरियन की एंच्छ पायल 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 समाल आओ इधर बैठो, आराम सिद्यास, बैठो था मानी पेओ तो पायल जी बताइए, आपके और आरियन के संबंध के बारे में? दोस्ती से कही बढ़का रिष्टा था हमारा? क्या लोग जानता था तुम्हारी और आरियन की इस दोस्ती के बारे में? नहीं, आलोग को पड़ी ही कहा थी मेरी मेरी जिंदगी में क्या होता है, क्या नहीं होता है उससे कोई फारक नहीं बढ़ता था बहुत जल्दी अलग होने वाले थे हम लोग पर मेरी मुलागात आरेन सुवी पर सजीने लगी थी मैं आलोग को मालूम नहीं था पर आरेन का पत्ता आलोग ने तो नहीं काटा अपनी नकली किड्नापिंग की आरेन को मारा और उसकी लाश को पायल के गाड़ी के डिक्खी में रख दिया और पायल की गाड़ी का ब्रेक काट दिया नहीं, नहीं, मैं नहीं मानता है, सर्थ मेरा बिटा, मेरा बुड़ापे मेरा नाम इतना करम नहीं कर सकता आलोग यह क्या की यह क्या की बहुण जी आखरे मार कब मिले थे आप आलोग से? सर्थ तीन दिन हो गए पुना जाने से पहले मिला था तो क्या आपको आलोग के बरताम में कुछ बदलाव नजर आया? कुछ अजीब सी बात हाँ वो पुना जाने के बाद में उसके कमरे में गाया था वह मुझे एक लिफाफा मिला था ऐसा तोड़ा मरोड़ा था जैसे किसी ने अपना पूरा गुस्ता उसके पर निकाला हो क्या था उस लिफाफे में? वो तो मैंने देखा नहीं अगर उस लिफाफा है अभी भी तो मैं उससे देखना चाहूंगा वायल जी, देख्रीए ना? किसी ने आपके और आरियन के फोटोग्राफ्स आलोक को भेजें प्राइविट डेटेक्टिव सर्विस वी-क डेटेक्टिव इसका मतला? आलोक ने मेरे पीछे किसी डेटेक्टिव को लगाया हुआ था? हाँ पायल जी, लगता तो ऐसा ही है पर मिलना पड़ेगा इस वी-क डेटेक्टिव से मनीष, डेटेक्टिव मनीष, ठीक पैचाना आपने क्या करें? डेटेक्टिव का पेशा ही ऐसा होता है कि कुछ भी करना पड़ता है क्या? आप बताए किस पर रुजासुजी करवाना चाहते हैं? CID को प्राइवे डेटेक्टिव भी जुरूत नहीं पड़ती CID? यह फोटो तुम ने कीचे? हाँ यह पाइल कुमार की इसमेने कीची थी किस के कहने पर? उसी के पती आलोग के कहने पर आलोग? हाँ, और जैसी मैंने उसे फोटोस दिखाई उसने ऐसे रियक्ट किया जैसे उसे दुन सार वोल्ट्स का छटका लगा अजीव अजीव बाते करने लगा कि वायल कुछ छोडेगा नहीं उसे मार डालेगा, खत्म कर देगा आलोग को जो कुछ करना तो उसने कर दिया, अब बारी C.A.D. की है बाई आलोग जुर्म करके भागा है या नहीं भागा ये तो नहीं कह सकता लेकिन ये जरूर कह सकता हूं कि ये लाश आर्यन की नहीं है हमें इस जली हुई लाश में से बड़ी मुश्किल से टिशूज मिले और उसमें से हमें DNA मिल गया की बाद, अब DNA मिला ना जर? दया, हम लोग कभी कच्छी बात करते नहीं फिर भी, फिर भी अगर आप लोगों को कनफर्मेशन चाहिए ये चाहिए तो या, तारीका खड़ी है ना सामने पूच कोने लेते तारीका जी ने बोल दिया इसमें कनफर्मेशन की क्या बात है ये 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 वैसे बैसे करना है कि उंगली जो है वह तो आर्यनीय न? जी हाँ ये गंफर्म है कि उंगली आर्यनी ये भी और ये भी कणफर्म है कि ये लाशार्यन की नहीं नहीं, यह बार तब हमें उनके पिता मोहन जी बताएंगे. नहीं, नहीं, मैं मर जाओंगा, लेकिन DNA टेस्ट के लिए कोई सेंबल नहीं दूँगा. मैं कह देता हूँ, कोई सेंबल नहीं दूँगा. आप लोग सोच भी कैसा सकते हो, कि मेरा आलोग, मेरा आलोग इस दुनिया में नहीं है. नहीं, नहीं, देखो, मैं बोल देता हूँ. मौन जी, सिधर बेट जाएगे, चलिए, आइए. मेरी बात ध्यान से सुनिये. अगर आपका आलोग जिन्दा है, मैं तो चाहता हूँ कि आलोग जिन्दा ही हूँ. मगर इसकी तसली के लिए, हमें आपका सालायवा सैंपल जरूरी है, ताकि हम डियाने टेश्ट करके यह पता लगा सकें कि आलोग जिन्दा है. है ना? ड़्टो. प्रिश्टो. प्रिश्टो. हाँ, बताइए सारू के साथ. अब कौन सा नया टुष्टागिया केस में? इस लाश का डियाने मोन जी के डियाने के साथ मैच होता है. मतलब ये लाश बायल के पती आलोग की ही है. अब तो इसमें ट्विस्ट के है? हमने भी तो यही अंदाज लगाय था कि ये लाश आलोग की हो सकती. ट्विस्ट आना तो अभी बाकी है. ट्विस्ट यह है जनाब, कि इस उंगली का मतलब आरियन का डियान भी मोहन जी के डियान के साथ मैच होता है. मतलब यह आरियन भी मोहन जी का ही बेटा है? लेकिन मोहन जी ने यह बात हम लोग उन से चुपाई क्या है? अझे, यह क्या है? अपुरा घर उपतल किया दो. वोँजी! वोँजी! पायल! दिखो, कुरा अप्र ट्रंस्वर, दिखो, क्या है. पायल! वोँजी! पायल! मोहन जी! पायल! पायल! सार! वोँजी! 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 पायल डायल? सार! वोँजी! वो यह ले गया उन्हे! वोँजी! यह तो पता नी कौन था, पर हाँ, बहुत गुस्यमे था, Caroline! सार! दिखता कैसा है वोँजी! सार! सार! वोँजी! सार! उसके हात की उल्यूली? कटी हुई थी इसके हाग की गूल नहीं थी तो आर्यान है सार इसका मतलब आर्यान जिन्दा है साब वो मोहन साब को बोला कि उन्हें नहीं छोड़ेगा और पाहल मैठ भूने बचाने कोशिच की तो उन्हें भी साथ में लेकर चला गया वो कहां जाना की बात करा था पदा न यादा दूर नहींगा है उन्हें, यह कंट्रोल उन्हेंको प्रोन करेंगे उन्हें पूरे शायर में नाका बंदी करें, यह पूरे रंका अब्राउन केलरेंका टेन्पोवां में चैया ही जणिये, जुर्ण. क्यों कर रहे हो दूमिये जब, छोड़दो आमिर. ए, ताकि अपने तेश के लिए मेडल आसकू. निशाने बाजी में? जार्यन, चोड़दो आमें, प्लीज. आर्यन? लेकिन सेड़ी वाले तो कहते हैं कि आर्यन मत चुका है. अरे? ऐसे कैसे? पिता जी की आज्या के बीना तो बेटा उच्छ भे नहीं करता. और आप चाहते हैं कि आपका आशिरभाद निये बीना मैं दुनिया से? नहीं, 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 मैंने कहा, पाहे लागू, पिता जी. पिता जी मैं आपका बेटा, याद नहीं आया है, आप मुझे और मेरी माँ को, कोलकाता छोड़ कर आगे थे, अकेले, अब भे भी याद नहीं आया? याद आया? यह सब उसी का पतला है. म, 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 माफ़ करें बेटा, बेटा माफ़ करें, मैं मजबूर था बेटा. सॉरी पिता जी, मैं भी मजबूर हूँ पिता जी, क्या करूँ? आपका बेटा हूँ ना? आपकी का कुण दोर रहा है मेरी रगों में? तो यह, ओले, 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 तो यह, माफ़ी जैसी अच्छी चीज़. ओ नहीं ना सकते फिर मेरे अंदर, है ना? पहले आप मुंबई आए, वा, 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 दूसरी शादीगी? वो भी एक अमीर आरत्थी, मुझसे ज़्यादा प्यार दिया मेरे सौतेले भाई, आलोक को. और आप चाहते हैं कि मैं आपको माफ़ कर दू? मैं आपको सिर्फ और सिर्फ मौत तेरिया है, सिर्फ लात्र. बेट, बेटा, तुम्हें अपने मा की कसम, बेटा. खवतार अपनी कंदी, तुमाते मेरे मागा रांदियातो! चानते हो, चानते हो यह बत्ला लेने के लिए मैंने कितनी कुर्पानिया दी हैं? यह देखो, अपनी उंगली तक काटते मेरे. देखो, पिता जी, देखो! अरे, तुम तो रही गई? तुम भी देखो. पहले मैंने तुम्हारे आलोक को माता. उसके बाद, उसके बाद उसकी लास टाड़ी तुम्हारी काड़ी की दिक्ती में. और तुम्हारी काड़ी के ब्रेक्स पेल कर दिये. फिर मैंने अपनी उंगली काटी और उसे वही पर फेंग दिया जहां तुम्हारा एक्सिरेंट हुआ था ताकि सबको ये लगे कि आलोक ने गुस्से में आकर पहले तुन्हें मारा उसके बात मुझे लगे निखिन तुम तो बड़ी होशेया आने के लिए है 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 वहाँ जब आच गए लेकिन मौत मौत सबको दूसरा मौका नहीं थी ती तुम्हें दे रही है एक बाहर फिर से मरने का तुम्हों बाहर जाकर दरा नदर रखो, अगर CID वाले आएं तुम्हें जे खवर करदें, ठीक है? पदले से कोई बड़ा नहीं बनता आरेन, तुम्हारा बड़ा पनुसी दे, कि हमें छोड़ दो, पैसे भी आलोग की मौत के बाद ये जिन्दगी सजा से जादा हो, खुछ नहीं है अमारे लिए, हमें छोड़ने में ही तुम्हारा बदला पूरा होगा, जाने तो, प्लीज जाने तो, वाँ, पिलोव सभी है है, डालोग तो बड़े अच्छे मार लेती हो, है ना, लेकिन इतने पर अच्छे नहीं मारती हो, कि एक मुझ्रिम का मन बतल सके, संथी, अब मरने के लिए, तैयार हो जाओ, किये पुरे रंगा ट्राग, वैभी, उस सरफ सरफ, वैभी, कि मुझ्रिम आजए, कि अच्छे कर दो, वैभी, प्याँ, वैभी, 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 धत्र जकत्स कुछ ? फिर लुका प्रिया था एंग एंग मताओ इढ़ मुल वाइसे को जा खामार था विए प्लिव मताओ शाल प्लिव प्लिव में प्लिव खुम सकते हैं कर दो ओना मांजी मांजी एतु मारक सर पाइल जिन्दा लेकिन खून बहुत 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 है एमिलोंस को फॉन को अधिविया जल्दी से जी सर यारेन कान शुपके बैठे है जूंड़ो उसे साथ Detective Manish? Sir, he's dead Sir, इसकी उंगली भी कटी हुए ओ, तो ये चक्कर है ये Manish नहीं है ये आरेन है, आरेन अपने पितार आलोक से बद्दा लेने के लिए इसने अपनी उंगली तक काट दी Sir, पर ये मरा कैसे होगा? पाइल के हाथ में गन है ले एक बार ये होश में आ जाए तो पता चलेगा क्या हुआ था यहाँ में अब कैसी हो पाइल? चीखू सर वो कहते है ना जिसके सर पर उपर वाले का हाथ होता है इसका कुई कुछ नहीं बिगार सकता बिल्कुल ठीक कहा तुमने मगर ये सब हुआ कैसे है Sir, आरेन ने पहले मेरे साथ सुर जी को गोली मारी ने, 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 ने उसने मुझे गोली मारी प्लीज आरेन मुझे मारो आरेन, प्लीज छोड़ दो मुझे गोली मुझे कंदी पर लगी उसे लगा कि मैं मर गए मेरे करीब आया मेहोटी और उसके साथ हाता पाई हो गए उस हाता पाई में गल्ती से गोली चल गए और आरेन मारा गया तो आप मुझे भी गिरफ्तार करेंगे? अरे नहीं, नहीं बिल्कुल गिरफ्तार में करेंगे तुमने तो अपनी जान बचाने के लिए सब किया है ना? ने, कानून इसका खायाल रखता है पारी, सब कुछ खाता मुझे पारी, चलिए जाओंगे यह शहर से दूर, वह दूर पहसे रहे से अथी जिंदकी शुरू करूंगे ठीक है, पार, विस्टावलाग्य चलिए ङोकर रखती है सब हमाँ पारी, यह अफामन non-पार, खारी, यहाज़ अरे, पाइल जी, जाने के तईयारे हो गई? अच्छा हुआ, आप लोग आ गए. मैं आपी लोगों से मिलने आ जी ती. सोचा, जाने से पहले एक बार आप लोगों से मिलो. ओ, नहीं, अरे, हमने तो तुमारे लिए तौफ़ा लाया है, आपके नई जिन्दगी जो शुरू होने वाले? मेरे लिए तौफ़ा? तैंक्यों सो मज़. शुरे? सर्फ. तो पायल, कैसा लगा तौफ़ा? क्यों पापा पसंद नहीं आया? मेरी गाड़ी में एक गन? क्या वाद है? आपने तो गन पहचानी नहीं? पायल जी, ये वही गन है, वही गन! जिसमें से गोली चली आरियन पर और गोली चलाई आपने. आपने ये से कहा था कि आरियन की गन में से गोली चली. नहीं, गोली तो आपने इस गन से चलाई थी. आप लोगों को कोई गलत फेहमी हुए है? मुझे नहीं पता कि मेरी गाड़ी में कहा से आई? गलत फेहमी तो आपको हो रही है, पायल जी. अभी दूर करते हैं, सचिन, इनकी गलत फेहमी दूर करो. निकल, उठाज़ू. यह देखें. क्यों पायल जी, यह तौफा तो पसंद आए गई. सभी को पसंद आता यह तौफा, है ना? क्यों पस्पर, पस्पर, बहुत हो गया भागना पकाना. हाँ, जूटी कहानी सुराई थी मैंड़ा. तर उसमें सब को जूट नहीं था. बहुत कुछ था जो सच्छ था. आरन बदला लिना चाहता था. अपने सुवतेले भाई या अलोक से, और अपने पिता मोहन से. और इसलिए, आरियन ने तुम्हें अपने प्यार के जाल में फसा दिया. ताके तुम उसकी मदद कर सुकवा है ना? पर वो यह नहीं जानता था. कि जब वो बोहन और आलोक को मार डालेगा तो मैं भी उसे धोका दे दूंगी. और सारी दौलत मेरी हो जानकी. तुमने आरियन को इसलिए धोका दिया, क्यूंकि उसने तुम्हारी गाड़ी के ब्रेक्स फेल करके. मगर तुमने अपने पती और सासूर का खून क्यूं करने दिया? मार ते वो नौक मुझे. जानवरों से भी बत्ता सनुक करते थे मेरे साथ. नौकरों के ताह रखते थे. मुझे सिर्फ यही एक रास्ता निजर आया. अपना आत्मसमान वापस दाने का. अगर हर कोई अपना आत्मसमान पाने के लिए खून पर खून करते जाएगा, तो क्या होगा समाज की व्यवस्ता का? क्या होगा? बहुत बड़ी गल्ती की कानून को अपने हाथ में लेकर. बहुत बड़ी गल्ती की. कानून तुम्हें कडी से कडी सजा देगा, तुम्हें शायद फासी ही होगी. बहुत बहुत बड़ीं